आपको भी फ़्लाइट्स देखकर कभी ना कभी एक सवाल तो आप में ज़रूर होता होगा कि एक हवाई जहाज़ कैसे हवा में उड़ता है। तो चलिए इस वीडियो में टेक्निकली और लॉजिकली समझते हैं कि आखिरकार एक फ़्लाइट टेक ऑफ कैसे अचीव करता है या फिर उड़ता है। पहले हम आधुनिक जहाज़ों की पंखों यानी कि विंग्स और टेल के ऊपर थोड़ा नज़र डालते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो, ये एक सिंगल पीस नहीं है, इनमें आपको मूवेबल पार्ट्स नज़र आएंगे, जैसे कि फ्लैप्स, स्पॉयलर्स और एलेरॉन्स जैसे कई चीज़ें। और वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल स्टेबलाइजर्स जो कि हम टेल के नाम से भी जानते हैं, इनमें भी आपको मूवेबल पार्ट्स जैसे कि हॉरिजॉन्टल स्टेबलाइजर्स में एलिवेटर्स और वर्टिकल स्टेबलाइजर में रडर नज़र आएंगे। और ये विंग्स और टेल एक अच्छी शेप फॉर्म करते हैं जो कि है एयरफॉइल शेप। एक एयरक्राफ्ट का उड़ने का बड़ा राज ये एयरफॉइल स्ट्रक्चर है। एयरफॉइल शेप एक फोर्स प्रोड्यूस करता है जो कि है लिफ्ट फोर्स। जब एयरप्लेन तेज़ी से टेक ऑफ के लिए दौड़ता है तब ये लिफ्ट फोर्स जहाज़ को उड़ान भरने के लिए मदद करता है। जितना इसका कर्व है उतना टेक ऑफ ईजी होगा। कर्व इंक्रीज करने के लिए फ्लैप्स को नीचे किया जाता है। अब फ्लाइट टेक ऑफ करने के लिए रेडी है। जब एयरप्लेन रनवे पर रफ्तार पकड़ता है, एलिवेटर्स को ऊपर किया जाता है और विंड का फ्लो प्रेशर क्रिएट करके फ्लाइट एक सक्सेसफुल टेक ऑफ अचीव करता है। जब फ्लाइट हवा में आएगा तब Landing गियर्स रिट्रैक्ट करके फ्लैप्स और एलिवेटर्स अपने ओरिजिनल और जनरल फॉर्म पर आते हैं। अब सवाल ये है कि फ्लाइट को टर्न कैसे किया जाता है। यहाँ एलेरॉन्स और रडर के काम आता है। एयरक्राफ्ट को टर्न करने वक्त एक एलेरॉन को ऊपर और दूसरे को नीचे करके रडर को टर्न किया जाता है। तब एयरक्राफ्ट थोड़ा टिल्ट होकर सक्सेसफुली टर्न किया जाता है। Landing करने वक्त फ्लाइट की स्पीड कम करके Landing गियर्स और फ्लैप्स को रिलीज करके फ्लाइट की नोज़ को नीचे किया जाता है। जब प्लेन ज़मीन के नज़दीक आता है तब पिछले वाला Landing गियर को पहले ज़मीन पर टच किया जाता है और बाद में आगे वाले को टच करके लैंड किया जाता है। फोर्स डिक्रीज़ करने के लिए स्पॉयलर्स या फिर एयर ब्रेक्स को अप्लाई करके प्लेन को रोका जाता है। अगर आपको इस इंफॉर्मेटिव फ़्लाइट जर्नी पसंद आया तो लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो subscribe कर देना। मिलते हैं जल्द। Thanks for watching, bye.